हेलो फ्रेंड्स, Beena Ki Duniya में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ये वाला डिजाइन शेयर कर रही हूँ। इस डिजाइन के लिए हमें एट के मल्टीपल से फंदे चाहिए और सिक्स फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। और ये डिजाइन हमारा टू रो में कंप्लीट होता है। फ्रंट साइड से ऐसे दिखता है और बैक साइड से ऐसे दिखता है। तो फ्रेंड्स, थोड़ा सा डिजाइन मैंने बना लिया है। यहीं से मैं डिजाइन आपको शुरू करके बताऊंगी कि बॉर्डर के बाद हमारा डिजाइन कैसे दिखता है। बॉर्डर के बाद फ्रेंड्स हमारी ये पहली सिलाई होगी। पहला फंदा बिना बुने उतारना है और यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू होगा। चार फंदे उल्टे बनाने, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे करना है, एक फंदा बिना बुने उतारना है और एक फंदा सीधा बुनना है। फिर धागे को ऐसे लपेटकर ऐसे जाली लेनी है और जो फंदा हमने ये बिना बुने उतारा था इन, इसको इनके ऊपर से ऐसे गिरा देना है। फिर एक फंदा बिना बुने उतारना है और एक फंदा सीधा बुनना है। फिर धागे को ऐसे लपेटना है और जो गिरा बिना बुने हुए फंदे फंदा है उसे इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे गिरा देना है। तो फिर दो फंदों के हमारे पास दो फंदे बन जाते हैं। तो इन्हीं आठ फंदों को हमें रिपीट करना है। एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे और एक, दो, तीन, चार फंदों पे हमारा डिजाइन पड़ेगा। तो एक डिजाइन यहाँ कंप्लीट होता है। फिर चार फंदे उल्टे बनाने, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा पीछे, एक फंदा बिना बुने उतारा और एक फंदा सीधा बुन देना है। फिर धागे को ऐसे लपेटना है और इस धागे को इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे गिरा देना है। तो ये जो हमारा लपेटा हुआ फंदा है ये एक्स्ट्रा फंदा बन जाता है। तो यहाँ हमने एक फंदा गिरा दिया तो दो फंदे हमारे पास फिर वापस आ जाते हैं। एक फंदा बिना बुने उतारा, फिर एक फंदा सीधा बुना, फिर धागे को ऐसे लपेटना है और जो ये बिना बुने हुए फंदे को हम ऐसे इनके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे और लास्ट में चार फंदे उल्टे हैं उन्हें उल्टा बुन देंगे। दो, तीन, चार और लास्ट के फंदे को सीधा बुन देना है। और उल्टी सिलाई इस डिजाइन की हर बार उल्टी ही बनेगी। उल्टी सिलाई में हमारा कोई डिजाइन नहीं बनेगा, केवल सीधी साइड हमारा डिजाइन बनता है। दो सिलाइयों का डिजाइन है, इन्हीं दो सिलाइयों को हमें पूरे प्रोजेक्ट में रिपीट करते जाना है। बहुत ही इजी डिजाइन है, इसे बिगनर्स भी आराम से बना सकते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ यहाँ मैंने कंप्लीट कर ली हैं। तो ये दो सिलाइयाँ हमें बनानी है। एक बार मैं फिर से आपको ये डिज़ाइन फिर से बताती हूँ। एक फंदा हमारे एज स्टिच है, इसे ऐसे ही उतार लेना है और धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, एक फंदा ऐसे बिना बुने उतारे, दो सीधे फंदे, इनमें से पहला फंदा बिना बुने उतारना है और दूसरे फंदे को ऐसे बुन देना है। फिर एक फंदा ऐसे लपेटना है और जो ये उतारा हुआ फंदा है इन्हें इन दोनों फंदों के ऊपर से ऐसे गिरा देना है। फिर एक फंदा सीधा बुनना है, सॉरी एक फंदा उतारना है और अगले फंदे को सीधा बुनना है। फिर धागे को ऐसे लपेटा और इस उतारे हुए फंदे को इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे गिरा देना है। तो यहाँ हमारा ये आठ सिलाई, आठ फंदों का डिजाइन, ये एक डिजाइन यहाँ कंप्लीट हुआ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। फिर दूसरा डिजाइन, डिजाइन शुरू होता है। एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, एक फंदा बिना बुने उतारा, एक फंदा सीधा बुनना है। फिर धागे को ऐसे लपेटा और इस उतारे हुए फंदे को इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे गिरा देना है। फिर एक फंदा बिना बुने उतारना है, एक फंदा सीधा बुना, धागे को ऐसे लपेटना है और ये फर्स्ट फंदा जो हमने बिना बुने उतारा था इसे इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे गिरा देना है और चार फंदे लास्ट में उल्टे बुनने हैं, दो, तीन, चार, और लास्ट के फंदे को सीधा बुन देना है और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुनकर कंप्लीट करनी है। ये उल्टी सिलाई हमारी यहाँ कंप्लीट होती है। तो दूसरे बार हमने ये डिजाइन दो दो सिलाइयों का दो बार मैंने आपको बता दिया है। इन्हीं दो दो सिलाइयों को पूरे प्रोजेक्ट में रिपीट करते जाना। आप चाहें तो यहाँ मैंने दो धारियाँ बनाई हैं, आप यहाँ तीन धारियाँ या चार धारियाँ भी बना सकते हैं। फिर फ्रेंड्स उसी हिसाब से आप फंदे डालेंगे, डिजाइन के दो दो फंदे और ये उल्टे फंदे आप जितना रखना चाहते हैं उतने रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आपको ये डिजाइन कैसे लगा ज़रूर कमेंट करके बताएं। Thank you.